Hello guys, India moves one step towards having its own space shuttle or reusable rocket. India ने एक कदम आगे बढ़ा लिया अपना खुद का स्पेस शटल या REUSABLE ROCKET लेने के लिए। तो ये क्या होता है इसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो ये REUSABLE ROCKET है जिसमें तीन पहिए लगे हैं एक टेंपो की तरह। तो देखने में बवाल है भाई, पीछे से इसमें सुपरसोनिक बूस्टर है और आगे से देख सकते हैं भाई थोड़ा सा झुका हुआ है कि हवा को काट सके, अपनी रफ्तार बना सके। और इंडिया ने संडे को एक कदम बढ़ाते हुए अपना खुद का REUSABLE LAUNCH VEHICLE या REUSABLE ROCKET जो कि कंट्री के स्पेस एजेंसी ने सक्सेसफुली लॉन्च किया है और इस मिशन को कामयाब किया है और इसका नाम दिया गया है REUSABLE LAUNCH VEHICLE AUTONOMOUS LANDING MISSION, जिसको आर एल वी लेक्स कहा गया है। ये टेस्ट हुआ था एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज में, चित्रादुर्गा, कर्नाटका, कुछ घंटे पहले 2 अप्रैल 2023 को। इंडियन स्पेस एजेंसी ने कहा है adaptation of contemporary technology developed by R L V LEX, ये ऑपरेशनल रॉकेट हो सकता है और कॉस्ट इफेक्टिव भी है, साथ में सस्ता भी है। दुनिया में पहली बार किसी विंग्ड बॉडी, मतलब जिसके विंग हो, उसको ऊंचाई पे 4.5 किलोमीटर की ऊंचाई पे हेलीकॉप्टर द्वारा ले गया गया और रिलीज़ किया गया ऑटोनॉमस लैंडिंग पे, रनवे पे। इसरो के हिसाब से जो आर एल वी था इसने 7:10 पे चिनूक हेलीकॉप्टर द्वारा इंडियन एयरफोर्स के, जिसने अंडरस्लंग लोड और फ्लू किया 4.5 किलोमीटर की हाइट, और जब pre determined pillbox parameters work attend, तो जब कोऑर्डिनेट से पहुंचा तो आर एल वी के मिशन मैनेजमेंट कंप्यूटर कमांड के हिसाब से जो आर एल वी था उसको रिलीज़ किया गया बीच हवा में down range the range of 4.6 kilometre. तो 1 किलोमीटर तो ऊपर होगा ही ताकि वो पकड़ा रहे 4.5 किलोमीटर कोऑर्डिनेट पे। और जो इंडियन स्पेस एजेंसी ने कहा है कि जो रिलीज़ कंडीशंस था इसमें 10 पैरामीटर्स को देखा गया है, position, velocity, altitude, body rates और भी बहुत कुछ थे। और जो रिलीज़ है आर एल वी का, ये ऑटोनॉमस आर एल वी होगा और परफॉर्म करेगा approach, landing manoeuvres using the integrated navigation guidance control system, complete an autonomous landing on A T R air strip at 7:40 A M with the ISRO successfully achieved the autonomous landing of the space vehicle. 7:10 पे गया, 7:40 पे वापस आ गया। तो इस तरह इसरो ने भाई कामयाबी पाई है। और जो ऑटोनॉमस लैंडिंग था ये कैरी किया था exact conditions of space re entry vehicles landing high speed. तो भाई इसकी काफ़ी ज़्यादा स्पीड थी गिरते समय, और जिस जगह पे गिरना था वो उसी जगह पे गिरा। और जो व्हीकल था अराइव किया स्पेस लैंडिंग पैरामीटर से ground relative velocity, sink rate of landing gears, precise body rate और एक्सपीरियंस किया गया orbital re entry space vehicle द्वारा अपने रिटर्न पाथ में। ये सारी चीज़ें अचीव की इसने, ऐसा इसरो ने कहा है।
और आर एल वी लेक्स जो था, इसने कुछ और state of art technology demand किया है, जिसमें एक्यूरेट नेविगेशन हार्डवेयर होगा, सॉफ्टवेयर होगा, पीसीडोलाइट सिस्टम होगा, Ka band radar altimeter, NavIC receiver, indigenous landing gear और एरोफोलियो हनीकॉम्ब फिन्स और ब्रेक पैरासूट सिस्टम। तो मान लो अगर कुछ होता है तो इसमें पैरासूट लगा रहेगा और साथ में सिस्टम सभी बनाए जा रहे हैं, इसमें और डेवलप किए जा रहे हैं। आर एल वी एक स्पेस प्लेन जिसमें लो लिफ्ट होगा, ड्रैग करेगा, रेशियो रिक्वायर करेगा अप्रोच को हाई ग्लाइड एंगल्स पे जाने के लिए, नेसेसिएट होगा लैंडिंग पे high high velocity of 350 kilometre per hour. तो नीचे से ऊपर जाएगा, ऊपर से नीचे आएगा, ऐसे एंगल्स पे, परफेक्ट एंगल्स पे आए, इसीलिए आर एल वी इस तरह के REUSABLE ROCKET को बना रहा है। और इसरो के हिसाब से जो लेक्स है, इसने सेवरल इंडिजिनस सिस्टम्स का यूज़ किया, जिसमें नेविगेटर सिस्टम है, बेस्ड है सीडोलाइट सिस्टम पे, इंस्ट्रूमेंटेशन है और सेंसर सिस्टम है, साथ में और भी बहुत कुछ डेवलप किया गया है उसके द्वारा। और digital elevation model landing site में, जिसमें के बैंड रेडार अल्टीमीटर है, प्रोवाइड किया इसने एक्यूरेट एल्टीट्यूड इंफॉर्मेशन, कौन से कोऑर्डिनेट से गिरना है ये प्रोवाइड किया गया डी ई एम द्वारा, डैम। और एक्सटेंसिव विंड टनल टेस्ट और computational fluid dynamics C F D simulation ने एनेबल किया एरोडायनेमिक कैरेक्टरिस्टिक्स को आर एल वी, जो कि प्रायर था फ्लाइट में, तो ये बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए इसको भी टेस्ट किया गया। और इसरो ने इस re entry of its winged vehicle R L V T D in HEX mission in May 2016, इस मिशन को 2016 में भी किया गया था, लेकिन जो री एंट्री था hypersonic sub orbital vehicle marked a major accomplishment in developing reusable rocket. तो 2016 में कुछ गलतियां हो गई थी, जिसमें एक गलती थी कि जो हेक्स था, जो व्हीकल था, लैंड कर गया था हाइपोथेटिकल रनवे पे, बे ऑफ बंगाल पे, मतलब उसको जहां लॉन्च किया गया था उससे बहुत दूर उसने लैंड किया था, इसीलिए जो प्रिसाइज लैंडिंग था रनवे पे वो एस्पेक्ट था नॉट इंक्लूड था इन हेक्स मिशन। और संडे को जो लेक्स मिशन था अचीव किया गया फाइनल अप्रोच फेज में, जिसने कॉन्साइड किया re entry return flight path exhibiting an autonomous high speed 350 kilometre per hour. तो इसकी स्पीड इतनी थी भाई जब नीचे गिर रहा था three sixty fifth three fifty kilometre per hour. और लेक्स ने अपना इंटीग्रेटेड नेविगेशन टेस्ट 2019 में शुरू किया था और फॉलो किया था मल्टीपल इंजीनियरिंग मॉडल ट्रायल्स भी, कैपेटिव फेज टेस्ट भी सब्सिक्वेंट ईयर्स में 2020, 2021, 2022 में। तो गाइस तब तक के लिए good bye, tata, bye bye.